हेई गाइज वेलकम बेक टीव अनुसका हैरस्टाइल दोस्तों आज चो हम ब्यूटिफुल सी हैरस्टाइल बनाने वाले हैं उसके लिए सबसे पहले मैंने हाफ अप में पॉनेटियल बना ली है और उसके बाद मैं क्या कर रही हूं नीचे के जो मेरे हैर्प्स बची हैं उस के मतल से अगर आपके हैर ज्यादा लभी नहीं है और मिड्राइस के मीडियम लेंग्ट के हैर हैं तो भी यह हैरस्टाइल आप पी बहुत ही सूट करेगा तो पॉनेटियल मैंने बना ली है उसके बाद हम क्या करेंगे सिंपल से स्टेप है आगे के जो हैर्ज है उसे हमने आगे लिए थे तो अपनी जैसे लेके आएंगे और उसके बाद आपको हलका सा ट्विस्ट करना है और इस टैप से ट्विस्ट कर देना है और यहां पर आप चुड़ा बिंस या यू बिंस लगा लेंगे ओके ऐसा करने के बाद आपको क्या करना है नीचे के जो हैर्ज है उसके साथ इस हैर को आपको इस तरह के से ट्विस्ट कर लेना है त्विस्ट करने के पाद यह जो हैर है उसे भी आप नीची की और लेके जाएंगे और यहाँ पर पिन लगा देंगे याद रहें दोनों हैर्स को साथ भी नीचे की और लेके जाने हैं तो आपको कुछ इस टाइब का बन मिलीगा उसके बाद आपको ट्विष्ट करती हुई उपर की और लेके जाना है make sure कि आप जो पिन्स लगा रहे हैं वो अच्छे से लगाएं और आपके जो हैर्स हैं वो अच्छे से स्क्यूर हो जाएं तो जहां जहां आपको जरूरत लगी वहां पर आप पिंस लगाईए और उसके बाद जो नीची के हमारे हैर्स होते हैं उसे भी हम अच्छी से मेनेज कर लेंगे और सिंपल लीव सिर्फ रबर बैंड और थोड़ी सी चूड़ा बिंस के मदद से आपका ये ब्यूटिफुल सा हैर बैंड बनकर रेडी हो देगा अगर आप चाहें तो इस टाइप से एससेरी लगा कर भी इसे और भी ब्यूटिफुल लुक दे सकती है मैंने यहां पर ये ब्यूटिफुल सा ब्रॉच लगा लिया है और आप दिख सकते हैं बहुत ही ब्यूटिफुल लग रहा है ये हैर बन दोस्तों कहीं पर शादी या पार्डी वगर इसमें जाने के लिए यह हैर बन एक तम से परफेक्ट है यूनिक है दोस्तों अगर आपको आज का वीडियो पसंद आया है तो लाइक जरूर से करें और अगर आप हमाले चैनल पर नए आये हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूले और हो सकते तो शेर भी करिए तो मिलते हैं अगले झाल का झाल का तो